Hello friends, स्वागत है आपका fire cook में हाज मैं आपके लिए recipe लेके आई हूं फराली starter की recipe तो ये फराली starter बहुत ही अच्छी recipe बनती है और टेस्ट में भी बहुत बढ़िया लगती है और इसको बनाना बहुत य separate आसाना है इसको मैंने दो-तीन पानी से वोश कर लिया है और अब वोश करने के बाद में हमें इसके अंदर पानी एड करना है तो देखे फ्रेंड्स यहाँ पे कितना पानी एड करना है वो भी मैं आपको दिखा दिया तो यहां पे साबुदाना के लेवल से थोड़ा ही उपर हमें पानी एड़ करना है और इसको हमें दो गंटे के लिए रेश्ट देना है तो देखे फ्रेंड्स दो गंटे के बाद बहुत ही खिले खिले से साबुदाना बनके रेडी हो गए है तो ऐसे ही पर्फेक साबुदान demands separate होने चाहिए यहँ पर एक बोल में हमें लेना है च्यों हमें साबूदाना ready किया है और मैंने यहाँपे लिया कि तीन आलू जिसको मैंने boil करके बिल्कुल ठंडा कर लिया है थोगा कि गरम नहीं होना चाहिए अगर आपके आलू गरम होके तो यह चिक नहीं हो जाए तो लेती हूँ और इसके बाद में यहां पे इसको मैं ग्रेट कर लेती हूँ तो फ्रेंड्स खास जान रखना है कि जब आप आलू बोईल करते हो तो आलू बोईल करते वक्त बहुत ही ज्यादा बोईल बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए और जैसे आलू का दरती कम हो जाए और उसके अंदर पानी चड़ जाए ऐसा आलू बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए आलू एड करने के बाद में हमें एड करना है सारे मसाले तो मैंने यहाँ पी लिया है 1 टीस्पून जितनी ग्रीन चिली पेस्ट बाद में इसके बाद में एड करते हूं बाद में इसके बाइंडिंग के लिए में एड करते हूं दू टेबल स्पून जितना साबुदाना पावडर और इसको अब हम अच्छे से करलेंगे mix मेरे पास साबुदाना पाउडर रेडी था लेकिन अगर आपके पास साबुदाना पाउडर रेडी नहीं है तो आप घर पे पी साबुदाना कूपीस के आप पाउडर बना सकते हो और इसके अंदर आप एड़ कर सकते हो तो यह हमारा रेडी है तो इसकी अब हम बना लेते हैं छोटी छोटी स्टीक तो मैंने यहाँ पे लिया एक स्टेंडले स्टील का चौपर बोर्ड और हमें थूड़ा साई मसाला लेना है और इसकी हमें ऐसी पतली पतली स्टीक जैसे रेडी करना है आप चाहे तो नगेट्स के शेप में या फिर बो और ऐसे ही वन बाई वन हमें सारी स्टीक रेडी करनी है तो देखे फ्रेंड्स यह साबुदाना का स्टार्टर को मैंने तीन शेप में बनाया है यह नगेट्स के शेप में है बोल्स के शेप में है और यह पतली पतली स्टीक के शेप में है तो आप चाहे तो कोई भी शेप में आप बना सकते हो गरम हो गया है और अब इसके अंदर हम एड़ करते है तो फ्रेंड्स खास जान रखना है कि गेस की फ्लेम मेडियम होनी चाहिए तेल बहुत ज्यादा गरम भी नहीं होना चाहिए तो देखे फ्रेंड्स यहां पे हमारा स्टाटर्स जो हमने श्टीक फ्र राउन कलर हो गई है और अब इसको अब हम निकाल लेते हैं प्लेट में यह बहुत ही क्रिस्पी हमारी साबुदाना फ्राइस बनके रेडी हुई है आप देख सकते हो कि इसमें बहुत ही क्रिस्पी और कुरकुरी है और एकदम आवाज भी आ रही है तो देखे फ्रेंड्स साबुदाना का स्टार्टर मैंने तिन शेप में बनाया है राउंड बोल्स नगेट्स और स्टीट तो अब इसका हम कर लेते हैं प्लेटिंग अगर आप उकवास में खाना चाहते हो तो ये ग्रीन चटनी के साथ खा सकते हो लेकिन अगर आपको बिना उकवास खाना है तो एकदम अलगी डीप आज मैं आपको सिखाती हूं को साथ है विना उपास खुाने के लिए मैंने लिया है यहां पर मेरनीस और थाउजन अईलेंश इसके उपर में करूंग की लाइनिंग आप चाहे then mix यहां तो यह यहां पर मैं अब मैं टेस्ट करके भी आपको दिखाती हूँ कि इसका टेस्ट कैसा है वह भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया टेस्ट है बिना उक्वास में भी अगर आपको खाने का मन करें तो 100% यह रेसीपी आप बना सकते हो और एक बार जरूर ट्राइ करना और यह रेसीपी अच्छी लगे तो मेरी चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना मत पूलना और बेल जरूर ट्लिक करना थैंक यू फोर वाचिंग मैं वीडियो